Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one preparation में आज हम पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं जिसका नाम है green house effect. So green house effect क्या होता है, इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती हैं, कैसे इनको सीक्वेंस में याद रखा जा सकता है। तो इसी के साथ फिर सेशन को शुरू करते हैं।
सो ग्रीन हाउस इफेक्ट यानी कि ग्रीन हाउस प्रभाव क्या होता है, ये हम एक रियल लाइफ एग्जांपल के साथ डिस्कस करना शुरू करते हैं। बहुत आसानी से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। आपके सामने जो है ये होते हैं ग्रीन हाउसेस। इसमें क्या होता है, देखो कुछ प्लांट्स होते हैं जिनको अभी प्रॉपर एनवायरनमेंट नहीं मिलता। ऑफ सीजन प्लांट्स अगर हमें ग्रो करने हैं तो उनके लिए ग्रीन हाउस बनाए जाते हैं, जिसमें कि पूरा शीशे की एक वॉल होती है, शीशे की छत होती है। इसका क्या फायदा होता है, हमारा अर्थ जो है, अर्थ का जो एटमॉस्फेयर है, जो लेयर्स हैं, वो भी इसी तरीके से काम करती हैं। अब सूर्य की किरणें इस ग्रीन हाउस को, जिसको पॉली हाउस भी कहा जाता है, इस पर पड़ती हैं एंड दिन के समय इसका टेम्परेचर, जितना भी ये शीशे होते हैं, ये अंदर प्लांट्स को बहुत अच्छा एक टेम्परेचर देते हैं जितने की इनको जरूरत होती है। और वहीं जब रात के समय सूर्य नहीं होता है और थोड़ी ठंडक हमारे एनवायरनमेंट में हो जाती है, उस समय क्या होता है, ये शीशे थोड़े से गर्म रहते हैं और उस दौरान ये क्या करते हैं, ये शीशे अंदर रात भर इन प्लांट्स को हीट प्रोवाइड करवाते हैं एंड इनकी प्रॉपर ग्रोथ होती रहती है। उसी तरीके से रियल लाइफ में भी जो हमारी अर्थ है वो भी इसी तरीके से काम करती है। इसको हम एक इमेज के साथ देखेंगे। Paper 1 के बेस्ट प्रिपरेशन के लिए Complete course मैं लेकर आई हूँ, जो कि स्टूडेंट्स examination के difficulty level and previous examinations को बहुत अच्छे से एनालाइज करने के बाद बनाया गया है। इसमें डेली लाइव लेक्चर्स के साथ आपका पूरा सिलेबस कवर तो हो ही जाएगा, साथ ही आप लोगों को हम topic wise MCQs and PYQs भी प्रैक्टिस करवाते हैं ताकि आपको ये पता लगता रहे कि जो आप पढ़ रहे हो उसमें से कैसे क्वेश्चंस examination में पूछे जाते हैं। मॉक टेस्ट अवेलेबल है एंड बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये 5000 प्लस MCQ क्वेश्चन बैंक, जिसमें हर एक यूनिट वाइज क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। इसके बाहर से कुछ भी एग्जाम में नहीं आता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप एग्जाम से पहले एटलीस्ट 2 से 3 बार ये क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कीजिए। न्यू बैच हमारा अपकमिंग मंडे से स्टार्ट होने वाला है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। एंड फ्री वीडियोस को देखने के लिए Global Online app को जरूर डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखिए कोर्स का नाम। जैसे ही आप कंटेंट पर जाते हो आपके सामने कुछ फ्री वीडियोस आ जाएंगी, मेरे सेपरेट Complete कोर्सेज आ जाएंगे जिसके लिए जो कि एग्जाम के लिए काफी हैं। इसके बाहर से ना आपको कोई बुक लेने की जरूरत है, ना आपको कोई एक्स्ट्रा मॉक टेस्ट के लिए पे करने की जरूरत है। इस कोर्स के बाहर से कुछ भी एग्जाम में नहीं आता है। लास्ट ईयर भी बहुत से बच्चों ने सिर्फ इसी से पढ़ाई करके अपने examination को बहुत अच्छे स्कोर से क्वालिफाई किया था। पीवाईक्यूज आप देख सकते हो, PDF एंड video solution आपको मिल जाते हैं। इसमें आपके स्टेट के साथ साथ बाकी के स्टेट्स के जो क्वेश्चन पेपर्स हैं वो भी आपको मिल जाएंगे ताकि आप लोगों की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस भी होती रहे। आप सभी स्टूडेंट्स इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए बस गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप के जरिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
हमारी अर्थ में सूर्य की किरणें पड़ती हैं, लेकिन अर्थ में जो अपर लेयर होती है ये क्या करती है, कुछ किरणों को एब्जॉर्ब कर लेती है, कुछ सूर्य की किरणें जो होती हैं, हीट जो होती है, ऊर्जा जो होती है उसको ग्रहण कर लेती है और कुछ किरणों को वापस क्या करती है, अंतरिक्ष में लौटा देती है। यहाँ पर आप देख सकते हो सूर्य से धरती तक आने वाली किरणें हैं ये। कुछ किरणें वायुमंडल से बाहर निकलकर वापस अंतरिक्ष में लौट जाती हैं, वहीं कुछ किरणें ग्रीन हाउस गैसों के कारण वायुमंडल में रह जाती हैं। अब जैसे मैंने बताया कि कुछ गैसेस, कुछ किरणें तो वापस चली गई, लेकिन कुछ यहाँ पर आसपास घूमती रहती है। ये किसकी वजह से घूमती है? ये घूमती है सिर्फ और सिर्फ ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से। ओके, अब ग्रीन हाउस गैसेस जो होती हैं ये हमारी पृथ्वी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होती है। वो क्यों होती है? देखो, दिन के समय हमें सूर्य की किरण मिल रही है जिससे कि एक बहुत अच्छा टेम्परेचर रह रहा है। आप लोगों को पता होगा कि जितने भी प्लैनेट्स हैं उनमें से पृथ्वी ही एक ऐसा प्लैनेट है जहां पर जीवन पॉसिबल है, है ना, क्योंकि इक्वल वातावरण वहां का रहता है, बहुत गर्म प्लैनेट भी नहीं है, बहुत ठंडा प्लैनेट भी नहीं है। तो होता क्या है, दिन के समय तो हमें सूर्य की बराबर किरणें मिलती हैं जितनी हमें चाहिए, अगर एक्स्ट्रा होंगी तो वो अंतरिक्ष में वापस लौट जाती हैं। जो बची कुची किरणें होती हैं उनको ग्रीन हाउस गैसेस जो होती हैं वो एब्जॉर्ब कर लेती हैं, वो अपने पास रोक कर रख लेती हैं, क्योंकि रात के समय सूर्य नहीं होता है और रात के समय जो वो गैसेस, ग्रीन हाउस गैसेस ने जो हीट को, जो किरणों को रोक कर रखा होता है, उनसे हमारे अर्थ का टेम्परेचर नॉर्मल रहता है। इतना रहता है कि कोई भी प्लांट, कोई भी एनिमल, कोई भी इंसान वहां पर आसानी से जीवित रह सके। ओके, सो ये क्या होता है, एटमॉस्फेयर को वार्म रखते हैं। ऐसे ही हमारी अर्थ प्रॉपर तरीके से काम करती है, इसलिए ग्रीन हाउस गैसेस बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ओके, अर्थ में सन से जो हीट मिलती है, जो एनर्जी मिलती है, वो तो दिन के समय आती है। रात में जीवन जीने के लिए जो हमें नॉर्मल टेम्परेचर की जरूरत है, उसके पीछे ग्रीन हाउस गैसेस का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। गैसेस देखो एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर क्या होता है, यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ। ये देखो एटमॉस्फेयर क्या होता है, जहाँ पर गैसेस होती हैं। आपको पता होगा कि चार स्फीयर होते हैं हमारी अर्थ में, लिथोस्फीयर जहाँ पर मिट्टी पत्थर ये सब चीजें, एटमॉस्फेयर जहाँ पर हवा वायु ये सब होता है, बायोस्फीयर में आ जाती है आपके जीव जंतु पेड़ पौधे जो सांस लेने वाली चीजें होती है वो बायोस्फीयर में आती है, और हाइड्रोस्फीयर मतलब वाटर। अर्थ चार चीजों से मिलकर बना है। सो यहाँ पर हम हवा की बात कर रहे हैं, सो हम एटमॉस्फेयर की बात कर रहे हैं।
हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारे वायुमंडल में बहुत सारी गैसेस होती हैं, लेकिन कुछ गैसेस जो हीट को एब्जॉर्ब करती हैं, सिर्फ उन्हीं गैसेस को ग्रीन हाउस गैसेस कहा जाता है, जिसमें बेसिकली छह गैसेस अवेलेबल होती हैं। पहली है कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरी है मीथेन, तीसरी है सीएफसी यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन, चौथी है ओजोन और अगली है नाइट्रस ऑक्साइड। ओके, अब हर एक चीज आपको पता है कि अगर लिमिटेड अमाउंट में हो तभी उसका फायदा होता है, कोई चीज अगर बहुत ज्यादा हमारे पास हो तो उसका भी नुकसान होता है, है ना। सो ग्रीन हाउस गैसेस जब तक जितना ये परसेंटेज दिया गया है इतने इतने परसेंट में अगर अवेलेबल हो तो अच्छा है, अगर इनका परसेंटेज बढ़ जाता है तो हमारी पृथ्वी को बहुत नुकसान पहुंच जाता है। अब देखो, अगर हम नासा, नासा के बारे में आप सबने सुना होगा, है ना, नासा के बारे में सबने सुना होगा। नासा के जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने ये बोला है कि समय के साथ साथ ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो बढ़ती जा रही हैं, जो कि हमारी पृथ्वी के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर ये बढ़ती जाएंगी तो जीवन जीना यहाँ पर मुश्किल हो जाएगा। एंड उसका सबसे बड़ा कारण इन्होंने बताया है डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन का मतलब क्या होता है? वनों की कटाई। अब आप बोलोगे कि हमने पेड़ काट दिए, वन काट दिए, तो उससे क्या नुकसान होगा, गैसेस कैसे बढ़ेंगी? वन थोड़ी ना कोई गैसेस इस तरह से देते हैं। क्यों ये होता है? क्योंकि देखो आपको क्या पता है, पेड़ पौधे हमें क्या देते हैं? मान लीजिए ये पेड़ है, पेड़ पौधे इंसानों को क्या देते हैं? ऑक्सीजन देते हैं, और वापस में क्या लेते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड को वो एब्जॉर्ब करते हैं। अब अगर हम पेड़ ही काट देंगे, वन ही काट देंगे, तो कार्बन डाइऑक्साइड कौन लेगा? पेड़ ऐसे कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण कर लेते हैं, पेड़ ही नहीं है तो कार्बन डाइऑक्साइड क्या होगी? यहाँ वहां हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारे वातावरण में, वायुमंडल में घूमती रहेगी, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ती जा रही है। ठीक है, अब जैसे इसके और भी एग्जाम्पल है, जैसे आप देख सकते हो गाड़ियों से बहुत सारा धुआं निकलता है, फैक्ट्री में से निकलते, फैक्ट्री में से कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, फिर मीथेन होता है, नाइट्रस ऑक्साइड होता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स वगैरह चीजें होती हैं। ये सब चीजें निकलती हैं फैक्ट्री से, ट्रांसपोर्ट से, गाड़ियों के धुएं से, जिसकी वजह से ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ती जा रही हैं। और ग्रीन हाउस गैसेस अगर अपनी रेशो से ज्यादा बढ़ती जाएंगी तो वो हमारे पृथ्वी को नुकसान पहुंचाएगी। अब जितनी ज्यादा ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ती हैं उतनी ज्यादा मतलब क्या हुआ कि सूर्य से आने वाली किरणों को वो अपने पास रोकती हैं। जितनी कम गैसेस होंगी उतनी कम हीट को वो रोकेंगे, बाकी हीट वापस चली जाएगी। अब गैसेस बढ़ती जा रही है तो वो सूर्य की किरणों को अपने पास रोक लेंगे और कम किरणों को वापस भेजेंगे, जो मैंने आपको यहाँ पर बताया। तो क्योंकि अब ये ज्यादा गैसेस, ज्यादा प्रदूषण हो रहा है, ज्यादा ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ती जा रही हैं, जिसकी वजह से हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो रहा है। और इसी से रिलेटेड आपने सुना होगा कि क्या हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। अब मौसम की उथल-पुथल तो आप सभी जानते ही हो, कभी भी धूप होती है, कभी भी छाया होती है, है ना, सॉरी, कभी भी गर्मी होती है, कभी भी सर्दी हो जाती है। कोई टेम्परेचर का बैलेंस अभी नहीं चल रहा है हमारे पृथ्वी पर, है ना। ये सब ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से होता है। इसके साथ ही हम लोगों ने ओजोन लेयर के बारे में पढ़ा था। तो ओजोन लेयर क्या होता है? पृथ्वी की बाहरी परत होती है जो कि सूर्य की हानिकारक अल्ट्रावायलेट यानी कि परा पराबैंगनी किरणों को हमारी पृथ्वी में आने से रोकती है। अब प्रदूषण की वजह से वो लेयर भी पतली होती जा रही है और जिससे कि हमारे इंसानी जीवन को, पेड़ पौधे सबको नुकसान पहुंच सकता है, सबका जीना पृथ्वी पर मुश्किल हो सकता है। तो ये सब किसकी वजह से हो रहा है? ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से हो रहा है। तो अभी तक तो मैंने सिर्फ आपको इंट्रोडक्शन दिया है, जितनी भी इसकी डेफिनेशंस हैं ये आप पढ़ सकते हो, ठीक है। अर्थ के एटमॉस्फेयर में होती है, इसकी वायुमंडल में गैसेस होती हैं जो कि हीट को पृथ्वी के अंदर आने से रोकती हैं। ग्रीन हाउस गैसेस कुछ पार्ट गैसेस, कुछ पार्ट जो हीट के हैं सूर्य से आने वाली उसको अपने पास रोकते हैं, बाकी गैसेस को वापस भेज देते हैं, बाकी सॉरी हीट को वापस भेज देते हैं। ओके, अब क्योंकि गैसेस बढ़ती जा रही हैं, ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ती जा रही हैं, तो पृथ्वी में सूर्य की किरणें ज्यादा रुकेंगी और कम वापस जाएंगी, तो इसकी वजह से हीट हो रही है और जीना मुश्किल होता जा रहा है, ठीक है। तो यही चीजें हैं। देखो इंडस्ट्रियल गैसेस जो होती है वहां से भी ग्रीन हाउस गैसेस बहुत निकलती हैं। इसमें carbon dioxide, nitro nitrous oxide, methane, chlorofluorocarbon, ozone, ठीक है, ये सब चीजें आ जाती हैं। एंड uh, समय के साथ साथ अगर इसको कंट्रोल नहीं किया जाए तो ये बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। एग्जाम में ये क्वेश्चन आ चुका है, which among the following are green house gases. तो अभी मैंने बताया, आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। ये वीडियो आई होप आप सब स्टूडेंट्स को बिल्कुल समझ आ गई होगी। अभी भी कोई डाउट अगर रहता है या कुछ भी कंफ्यूजन है इस चीज को लेकर के तो मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं ज़रूर हेल्प करूंगी हमेशा की तरह। एंड अगर समझ आया है, पसंद आया है तरीका पढ़ाने का, समझाने का, तो भी मुझे मोटिवेट करने के लिए कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ये भी एक क्वेश्चन है, देखो ग्रीन हाउस इफेक्ट क्यों होता है, ग्रीन हाउस प्रभाव किसके कारण होता है? Infrared layer in the atmosphere, वायुमंडल की अवरक्त परत की वजह से होता है। ओके, ये डेफिनेशंस आप देख सकते हो। अगर आपको ये वाली पीपीटी चाहिए ये डेफिनेशंस नोट करने के लिए तो भी आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। ओके, ये देखो हमने अभी ग्लोबल वार्मिंग के बारे में बात की है, है ना, जिसकी वजह से औसत तापमान जो है गर्म हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग है। ओजोन लेयर के बारे में हम बहुत डिटेल में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो ये सब ग्रीन हाउस की वजह से होता है, ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से होता है। तो इसमें गैसेस के नाम याद रख लीजिए और जो स्टोरी की तरह मैंने चीजें आपको बताई हैं उसको याद रख लीजिए, तो आंसर सॉल्व करना आपको एग्जाम के दौरान और भी ज्यादा आसान हो जाएगा। सो examination में paper one and paper two दोनों अवेलेबल हैं, सो कोई भी आप ज्वाइन कर सकते हो, सिर्फ गिवन नंबर्स पर आपको कांटेक्ट करना है। सो, ये एक और क्वेश्चन है, इसको नोट कर लीजिए। क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन डिप्लीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, हमने कल पढ़ा था।
Carbon dioxide green house gases. N two क्या होता है? मोस्ट अवेलेबल गैस, हमारे वायुमंडल में सबसे ज्यादा उपलब्ध कौन सी गैस होती है? एन टू होती है। सीओ क्या होता है? पॉइजनस गैस होती है, नुकसान जो पहुंचाती है, जहरीली गैस होती है हमारे वायुमंडल में, जो कि हमें कम से कम मिले तो ही बेटर है। Okay, so thank you so much everyone for watching this video. I wish you all the very best.